दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे हरियाणा में हो रहे विधानसभा चुनावों की। बेशक इन चुनावों में कांग्रेस का एज बताया जा रहा है, कांग्रेस के पक्ष में पल्ला भारी बताया जा रहा है, लेकिन दोस्तों जो भाजपा सूत्रों के अंदरूनी खबरें हमें मिल रही हैं तो उससे पता चलता है कि भाजपा आसानी से हार मानने वाली नहीं है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि भाजपा की जीत की संभावनाएं वहां ज़्यादा होती हैं जहां विपक्ष बिखरा हुआ होता है, मतलब तिकोना चुनाव हो जाता है। यदि आमने सामने की टक्कर हो तो भाजपा के लिए जीत किसी हद तक मुश्किल हो जाती है। ये कई उदाहरण देखे गए हैं, चाहे वो महाराष्ट्र का हो या बिहार का हो, और भी कई हैं। तो कांग्रेस को हराने के लिए या अपनी जीत को सुनिश्चित करने के लिए ही ये बताया जा रहा है कि भाजपा इस फिराक में है और उस प्लानिंग के तहत काम कर रही है कि भाजपा की कांग्रेस से सीधी टक्कर ना हो और विपक्षी दलों में बिखराव बना रहे और ये मुकाबला तिकोना या चौकोना हो जाए। तो आप सोचेंगे कि वो कैसे? दोस्तों आप जानते हैं कि बसपा का, इनेलो का चुनावी गठबंधन हरियाणा में हुआ है और जेजेपी और आज समाज पार्टी यानी भीम आर्मी का समझौता एक अलग से चुनावी गठबंधन बना है दुष्यंत चौटाला और अपने चंद्रशेखर के बीच में। तो दोस्तों जैसा कि हम बार बार कहते हैं कि राजनीति में कोई स्थायी सिद्धांत नहीं होता, कोई ना कोई स्थायी दोस्त होता है ना दुश्मन होता है। तो कहा जा रहा है कि हरियाणा में भीम आर्मी और दुष्यंत चौटाला का जो गठबंधन हुआ है, पर्दे के पीछे भाजपा का हाथ बताया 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 जा रहा है। बसपा इनेलो गठबंधन में भी भाजपा की नीति काम कर रही है, और वो इसलिए कि जिससे कि हरियाणा में विपक्षी दलों का के वोटों का बंटवारा हो सके, या जो जाट एक मुश्त भूपेंद्र सिंह हुड्डा या कांग्रेस के साथ आता दिखाई दे रहा है और दलित भी कांग्रेस के साथ आता दिखाई दे रहा है, बसपा इनेलो गठबंधन और जजपा आज समाज पार्टी गठबंधन से उनके दलित और जाट वोट बैंक में सेंध लगाई जा सके। तो ये इस नीति पर भी भाजपा काम कर रही है। इसके अलावा एक और नीति बताई गई है जो भाजपा ही सूत्र बता रहे हैं कि भाजपा कांग्रेस को आ, सत्ता में लौटने से रोकने के लिए ये भी प्लान बना रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर कांग्रेस के खिलाफ विद्रोही उम्मीदवार, चाहे वो वो लोग हों, वो नेता हों, वो कैंडिडेट हों जिनको कांग्रेस का टिकट नहीं मिलेगा उनको, या इस तरीके के जो भी नेता जिनको टिकट कांग्रेस नहीं देगी, तो उनको चुन चुन कर बड़े बड़े धाकड़ कांग्रेस नेताओं के खिलाफ भाजपा पर्दे के पीछे से चुनाव लड़ाने का प्लान बना रही है, जिससे कि वो रस, रसूखदार समाज में पैठ वाले, जनता में पैठ वाले ऐसे नेता जिनको टिकट नहीं मिले, मिलेगा तो उनको कांग्रेस उम्मीदवारों के खिलाफ खड़ा करके जो उनकी या तो कांग्रेस उम्मीदवार को हरा सकें या उसको कमज़ोर कर सकें। कमज़ोर किस तरीके से? कई ऐसे नेता हैं, सबको तो टिकट मिलता नहीं है। एक एक सीट पे आप जानते हैं कि पच्चीस सौ छप्पन शायद उम्मीदवारों ने का, कांग्रेस की टिकटों के लिए दावेदारी की है नब्बे सीट पर। तो ऐसे नेता जो पाँच हजार से लेके दस, बीस, तीस, पचास हजार तक वोट खींच सकते हैं और कांग्रेस को नुकसान पहुंचा सकते हैं, इस तरीके की भी प्लान भाजपा हाईकमान बना रहा है। यानी भाजपा हाईकमान कथित बहती हवा कांग्रेस के पक्ष में जो बताई जा रही है, उसको रोकने के लिए साम दाम दंड भेद की नीति अपनाने जा रहा है। और यही नहीं कि जो पर्दे के पीछे से जिन मजबूत उम्मीदवारों को कांग्रेस उम्मीदवारों के खिलाफ भाजपा नेतृत्व खड़ा करेगा, उनके लिए हर तरीके से मदद करेगा। और हर तरीके की मदद में दोस्तों आज के चुनाव बहुत महंगे हो गए हैं, करोड़ों में चुनाव का खर्च हो जाता है, चाहे एमएलए का हो चाहे एमपी का हो। तो इन हालातों में ऐसे मजबूत उम्मीदवारों को जिन्हें वो कांग्रेस उम्मीदवारों के खिलाफ खड़ा करेगी, उनको मोटी फंडिंग भी करेगी, जिससे कि उनके चुनाव प्रचार में कोई कमी ना रहे, कोई धन के कारण पीछे ना छूट जाए और वो कांग्रेस उम्मीदवार को यदि हरा ना सके तो इतने वोट जरूर ले सके, उनके वोट काट सके, जिससे कि भाजपा उम्मीदवार का पलड़ा भारी हो जाए। तो दोस्तों ये चुनाव है, मैं पहले ही कह चुका हूं कि इसमें कोई स्थायी दुश्मन या दोस्त नहीं होता। आप जानते हैं कि आज जो आप पार्टी है उसने जो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है पिछले जितने भी चुनाव हुए हैं कांग्रेस को पहुंचाया, और सबसे बड़ा जो कांग्रेस को घाटा हुआ है दिल्ली के चुनाव में हुआ है। एक तरीके से दिल्ली के चुनावों में आपने कांग्रेस का सफाया कर दिया। यही नहीं, पंजाब में भी कांग्रेस को हराकर आप सत्ता में आ गई, यानी दोनों एक दूसरे के दुश्मन हो गए। लेकिन दोस्तों आज आप देख रहे हो इंडिया गठबंधन के नाम पर जब नए सिरे से हरियाणा के चुनावों में राहुल गांधी के निर्देश पर इंडिया गठबंधन को खड़ा किया जा रहा है और जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में आप और कांग्रेस मिलकर चुनाव लड़े थे, उसी तरीके से उसी तर्ज पर विधानसभा चुनावों में भी आप और कांग्रेस का गठबंधन किया जा रहा है, जिससे कि भाजपा को हराया जा सके। ये उदाहरण मैंने इसलिए दिया कि राजनीति में चुनाव जीतना ही मकसद होता है और राजनीति में कब कौन किसके साथ चला जाए, कौन किसके साथ चुनावी गठबंधन कर ले अपनी सुविधा अनुसार या सत्ता में आने के लिए, कोई नहीं जानता। राजनीति में सब चलता है और कैसे पलटते हैं वो मैंने आपको आप और कांग्रेस का उदाहरण दे दिया है। तो दोस्तों, राहुल गांधी और विशेषकर राहुल गांधी कहिए, बल्कि जो हरियाणा के कांग्रेस के नेता हैं, चाहे हुड्डा जी हैं चाहे उदयभान जी हैं, वो तो कह चुके हैं कि हमें हरियाणा में कोई गठबंधन की जरूरत नहीं और हम अपने दम पर चुनाव जीतने में सक्षम हैं। लेकिन इंडिया गठबंधन को मजबूती प्रदान करने के लिए और आने वाले और चुनावों में या उनतीस, दो हज़ार उनतीस के चुनावों में, लोकसभा चुनावों तक इंडिया गठबंधन को भाजपा का मजबूत विकल्प तैयार करने के लिए राहुल गांधी इस नीति पर चल रहे हैं और उसी के तहत नए सिरे से कांग्रेस और आप चुनावी गठबंधन हरियाणा में करने जा रहे हैं, जो अभी तक चर्चाएं हैं। तो दोस्तों, भाजपा अपने पासे फेंक रही है तीसरी बार चुनाव जीतने और सत्ता में लौटने के लिए, लेकिन कांग्रेस नेतृत्व हर कीमत पर इस बार हरियाणा की सत्ता को प्राप्त करना चाहता है और यदि हरियाणा में कांग्रेस जीतती है तो आने वाले कई और विधानसभा चुनावों में के लिए बूस्टर का काम, बूस्टर डोज का काम करेगी और एक माहौल बनाने के लिए जो माहौल बनेगा उससे भाजपा के लिए आने वाले चुनावों में मुश्किल हो सकती है और कांग्रेस और इंडिया गठबंधन का पलड़ा भारी रह सकता है। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का मुद्दा। देखते रहिए Desh rojana. जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।